You can run, but you can't hide. You can run, but you can't.
Bharat के ऐसे अजीबो गरीब रेलवे स्टेशन, जिनके नाम सुनते ही आपकी हँसी छूट पड़ेगी। अगर आप भी अपनी यात्रा को मज़ेदार बनाना चाहते हैं तो इन स्टेशनों के नाम एक बार जान लें। सुनकर आपकी हँसी नहीं रुकेगी। देश की लाइफलाइन बना भारतीय रेलवे स्टेशन लाखों लोगों को रोज़ाना यहाँ से वहाँ ले जाता है। इसी बीच आपको कई स्टेशन पर टंगे हुए बोर्ड पर नाम भी नज़र आते होंगे। इनमें से कुछ नाम बेहद अजीब होते हैं। कभी कभी तो पढ़कर हँसी छूट जाती है और हम यही सोचते हैं कि कौन ऐसे नाम रखता होगा। आज ऐसे ही कुछ रेलवे स्टेशन के नामों से हम आपको रूबरू करवाने वाले हैं। इनके नाम सुनते ही आप हंस हंस कर लोटपोट हो जाएँगे। पहले रिश्ते वाले रेलवे स्टेशन के बारे में बात करते हैं। Number one Bibi Nagar railway station. दक्षिण मध्य रेलवे में विजयवाड़ा डिवीज़न का ये रेलवे स्टेशन तेलंगाना में मौजूद है। ये स्टेशन तेलंगाना के भुवानीनगर ज़िले में स्थित है। वैसे आपको बता दें, इस रेलवे स्टेशन का किसी भी व्यक्ति की बीबी से कोई लेना देना नहीं है। नंबर टू बाप रेलवे स्टेशन। नाम से तो आपको यही लग रहा होगा कि ये स्टेशन सभी स्टेशन का बाप होगा, लेकिन ये रेलवे स्टेशन राजस्थान के जोधपुर में स्थित एक बहुत छोटा स्टेशन है। Number three Nana railway station. अब बाप के नाम का स्टेशन आया है तो नाना का स्टेशन भी होगा ही होगा। नाना स्टेशन भी राजस्थान में मौजूद है। यह रेलवे स्टेशन सूबे के सिरोही पिंडवाड़ा नामक जगह पर स्थित है। नाना सुनकर कहीं आप नाना पाटेकर का स्टेशन तो नहीं समझ रहे। नंबर फोर साली रेलवे स्टेशन। इस नाम को सुनकर तो ऐसा लगता है कि बस साथ में जीजा नाम का और स्टेशन होता तो जीजा साली की जोड़ी खूब जमती। ये स्टेशन जोधपुर ज़िले डूडू नामक स्थान में स्थित है। यह स्टेशन उत्तरी पश्चिमी रेलवे से जुड़ा हुआ है। नंबर फाइव ओरनिया चाचा रेलवे स्टेशन। लो जी चाचा भी आ ही गए। यह स्टेशन उत्तर पश्चिम रेलवे के जोधपुर डिवीज़न में पड़ता है। ये स्टेशन राजस्थान के पोखकर के बेहद करीब है। यहाँ ओढ़नी के साथ चाचा क्यों लगाया है, ये हमें अभी तक समझ नहीं आया है। Number six Saheli railway station. सहेलियों का भी स्टेशन आ गया। यह रेलवे स्टेशन मध्य प्रदेश के भोपाल और इटारसी के नज़दीक है। ये स्टेशन मध्य रेलवे के नागपुर डिवीज़न में स्थित है। जब आप अपनी माँ को कहेंगे कि माँ मैं सहेली जा रही हूँ, सुनने में कितना अजीब लगता है। चलिए अब बताते हैं जानवरों के नाम के रेलवे स्टेशन। नंबर वन काला बकरा रेलवे स्टेशन। ये रेलवे स्टेशन जलंधर के एक गाँव में पड़ता है और इस स्टेशन का नाम सिर्फ़ बकरा न बोलें, फुल इज़्ज़त के साथ काला बकरा कहें। भारत में वैसे आप कई जू में कई जानवर देखने को मिल जाएँगे, लेकिन स्टेशन के नाम भी सुअैया काला बकरा स्टेशन रखा जाएगा, ये हमें नहीं पता था। सुअर उत्तर प्रदेश के रामपुर ज़िले में स्थित एक गाँव है। रामपुर, मुरादाबाद और अमरोहा सुअर के निकटतम बड़े स्टेशन हैं। नंबर थ्री भैंसा रेलवे स्टेशन। इस स्टेशन से ज़्यादा ट्रेनें नहीं गुजरती हैं। इसका नाम पचास हज़ार की आबादी वाले तेलंगाना के निर्मल ज़िले में स्थित भैंसा शहर के नाम पर रखा गया है। नंबर फोर बिल्ली जंक्शन। ये स्टेशन उत्तर प्रदेश के सोनभद्र ज़िले में स्थित है और ये एक छोटा सा गाँव भी है। ये स्थान बिल्लियों के मिलने की जगह रही होगी, लेकिन दुर्भाग्य से यह सिर्फ़ एक बोर्डिंग स्टेशन है।
Number five Kutta railway station. Kutta Karnataka राज्य का एक छोटा सा गाँव है, जो कूर्ग क्षेत्र के किनारे पर स्थित है। इस जगह की प्राकृतिक सुंदरता और वन्य जीवन रोमांच आँख को बेहद भाता है। अन्य अजीबो गरीब रेलवे स्टेशन के नाम। Number one Bhaga railway station. ये रेलवे स्टेशन झारखंड में स्थित है, जहाँ से कई सारी ट्रेनें चलती हैं। इसलिए इस नाम से ये मत सोचिएगा कि यहाँ पहुंचकर आपको भागना पड़ेगा। हाँ, ट्रेन छूट रही होगी तो भागना पड़ सकता है। Number two Singapore railway station. चिंता मत करिए, इस सिंगापुर की यात्रा के लिए आपको वीजा की आवश्यकता नहीं होगी। सिंगापुर रोड स्टेशन ओडिशा में है। विभिन्न एक्सप्रेस ट्रेन इस स्टेशन को पार करती हैं और भारत के विभिन्न मार्गों पर चलती हैं। Number three Daru railway station. Daru असल में झारखंड के हजारीबाग ज़िले का एक गाँव है और स्टेशन का नाम इसी से प्रेरित है। Number four Diwana railway station. यह स्टेशन हरियाणा में पानीपत के करीब है। यहाँ रोज़ाना दो प्लेटफॉर्मों पर सोलह ट्रेनें रुकती हैं। इस रेलवे स्टेशन पर आकर शायद आप भी दीवाना हो सकते हैं। आपको स्टेशन का नाम ज़रूर पसंद आया होगा। प्लीज़ मेरा चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद।